हमारी कहानी की शुरुआत हिकारू के साथ होती है, जो जल्दी सुबह उठकर अपने स्कूल के लिए एक ट्रेन में बैठता है, पर उसे एक आवाज़ परेशान किए जा रही है। जब पिछली रात वो अपने साइकिल पे घूम रहा होता है, उसे एक अजीब सी ऑरेंज लाइट आसमान में दिखाई देती है और उसी जगह पर उसे एक आवाज़ भी सुनाई देती है और उसे ऐसा लगता है जैसे वो आवाज़ उसे ही पुकार रही हो। और तब से वो वही सोच रहा है कि आखिर वो क्या हो सकता है। जब वो वहाँ पर बैठा ही होता है कि उसकी नज़र एक प्रेग्नेंट औरत पर पड़ती है जो कि उसके बिल्कुल सामने ही खड़ी होती है और साथ ही साथ वो देखता है कि दो ओल्ड लेडीज़ उसके बारे में बात कर रही होती है कि आखिर वो कैसे एक औरत को देखकर भी वो अपनी सीट उसे नहीं दे रहा है। ये सोचकर वो अपनी सीट से उठने लगता है, लेकिन तभी ही वो कुछ बंदों को बात करते हुए सुनता है कि वो लोग उसका मजाक उड़ा रहे होते हैं कि आखिर वो कितना ज़्यादा अच्छा बन रहा है। लेकिन वो बेकार में ही चिंता कर रहा होता है क्योंकि वो लड़के किसी और के बारे में बात कर रहे होते हैं। लेकिन वो कुछ करे उससे पहले ही उसके बगल में जो आदमी बैठा होता है वो उठ जाता है और उस औरत को अपनी सीट दे देता है और वो उसी पोजीशन में ही खड़ा रह जाता है। ये देखकर उसे इतनी ज़्यादा शर्म आती है कि जैसे ट्रेन से कूद मरे। तभी उसके दोस्त उस ट्रेन पे पहुंचते हैं और वो उनसे जाकर मिलता है। उसके दोस्त स्कूल के बारे में बात कर रहे होते हैं, लेकिन हिकारू का उसमें बिल्कुल मन नहीं होता है। वो अब भी वो पिछली रात वाली घटना को याद कर रहा होता है। जब उसके फ्रेंड उसके बारे में उसे पूछते हैं तो वो उन्हें बताता है कि उसने रात को एक अजीब सा सायरन सुना था और जब उसने अपना विंडो खोल कर देखा तो उसने एक बिल्डिंग को देखा और उसे पास से देखने के लिए वो अपनी साइकिल लेकर उस तरफ गया। हम देखते हैं कि उस बिल्डिंग के अंदर किसी ऑरेंज से क्यूब को एक लड़की ने चुरा लिया होता है। उस लड़की के बॉडी पर कुछ रोबोट आर्म्स ज्वाइन किए हुए होते हैं और वो उन लोगों से भागने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन वहाँ के गार्ड्स उसे चारों तरफ से घेर लेते हैं। वो गार्ड्स जैसे ही उस पर अपनी बंदूक से फायर करने लगते हैं, उस लड़के का मैकेनिकल आर्म आगे आकर उन सबको डिफ्लेक्ट कर देता है। ये देखकर वो गार्ड्स एक स्पेशलाइज वेपन निकाल लेते हैं और उसे वहीं पर ही एक फोर्स फील्ड में कैद करने की कोशिश करने लगते हैं। तभी वहां पर एक आदमी पहुंच जाता है जिसके पास भी एक मैकेनिकल आर्म होता है और उस लड़की पर अटैक कर वो उस क्यूब को अपने पास ले लेता है, लेकिन वो लड़की फिर से उस पर अटैक करती है और इसी ही बीच वो क्यूब थोड़ा सा क्रैक हो जाता है, जिसकी वजह से वहाँ पर एक बहुत ही बड़ा धमाका होता है और उसमें से एक तेज रोशनी निकलती है। ये वही रोशनी होती है जिसे हिकारू ने उस रात देखा होता है। उसके बाद हम देखते हैं कि हिकारू ने उस इंसिडेंट का एक वीडियो भी बना लिया होता है, लेकिन उस वीडियो में ऐसी कोई रोशनी दिख ही नहीं रही होती है। वो ये वीडियो अपने दोस्तों को भी दिखाता है तो उसके दोस्त कहते हैं कि उसने शायद पिछली रात कोई बुरा सपना देखा होगा, लेकिन हिकारू कहता है कि उसने एक आवाज़ भी सुनी थी। तो उसके दोस्त कहते हैं कि अगर उसने सच में सुना ही था तो वो आवाज़ कैसी थी।
तो हिकारू थोड़ा सा हिचकता है, लेकिन वो बाद में उन्हें बता देता है कि वो आवाज़ उससे हेल्प मांग रही थी। तो उसके दोस्त उसका मजाक उड़ाने लगते हैं और हंसने लगते हैं। लेकिन हिकारू को पता होता है कि उसने सच में कुछ ना कुछ तो सुना ही था और तभी अचानक से ही उसे दोबारा वो आवाज़ सुनाई देती है और वो सीधे क्लास छोड़कर उसकी तरफ भागता है और वो भागते हुए उस बिल्डिंग में पहुंचता है जहां पर धमाका हुआ होता है। वो जाकर देखता है कि वहां पर पुलिस ने नाकाबंदी की होती है और इसे और तभी वहां एक पुलिस ऑफिसर आके उसे अंदर जाने से रोक देता है। हिकारू पूछता है कि क्यों, तो वो पुलिस ऑफिसर उसे बताता है कि यहाँ पर एक सिचुएशन हो चुकी है जिसकी वजह से यहाँ के मालिक मिस्टर कामागी ने पुलिस को तैनात किया है। तभी उस पुलिस ऑफिसर के रेडियो में एक मैसेज आता है कि मिस्टर कामागी ने सारे पुलिस ऑफिसर्स को बुलाया है। उसके बाद वो पुलिस ऑफिसर वहां से चला जाता है और हिकारू भी वहां से जाने ही लग रहा होता है, लेकिन उसे फिर से वही आवाज़ सुनाई देती है। इसके बाद तो वो उन सारी वार्निंग्स की परवाह किए बिना उसके अंदर घुस जाता है। वो ढूंढते ढूंढते एक जगह पर पहुंचता है जहां पर एक ग्लोइंग क्यूब बीच में पड़ा हुआ होता है। वो सोचता है कि वो आवाज़ कहीं इसमें से ही तो नहीं आ रही है और ये सोचकर वो उस क्यूब को छूने की कोशिश करता है, लेकिन वो जैसे ही उसे टच करता है एक तेज रोशनी सीधे आसमान की तरफ उड़ती है और वो क्यूब जाकर हिकारू के पीछे चिपक जाता है। इसकी वजह से हम देख पाते हैं कि वो चोर लड़की भी उसे देख लेती है। जब हिकारू अपनी आंखें खोलता है वो देखता है कि उसके शरीर में से एक जायंट मैकेनिकल आर्म उग गया होता है और वो किसी की आवाज़ सुन रहा होता है जो उससे बात कर रहा होता है, लेकिन वो किसी को देख नहीं पा रहा होता। लेकिन अचानक से ही वो हाथ उसके आगे आ जाता है और कहता है कि मैं ही बोल रहा हूँ। ये देखकर वो बहुत ही ज़्यादा पैनिक करने लगता है, लेकिन वो आर्म उसे कहता है कि उसे उससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, बल्कि उसने तो उसे उस क्यूब से आज़ाद करके उसकी जान बचाई है। और उसके बाद वो आर्म उसे अपना नाम बताने जाता है, लेकिन वो कहता है कि उसे तो अपना नाम याद तक ही नहीं। हिकारू अभी भी डरा हुआ होता है कि एक आर्म उसके पीठ में से कैसे निकल रहा है, लेकिन वो जैसे ही उसे खींचने लगता है वो नोटिस करता है कि वो आर्म असल में उसकी बॉडी से नहीं बल्कि उसके जैकेट से चिपका हुआ है। वो सोच ही रहा होता है कि अब क्या करें, लेकिन तभी ही वहाँ पर एक ड्रोन आ जाता है। उस ड्रोन को देखकर हिकारू को लगता है कि ये जरूर इस कामागी कंपनी का कोई प्रोडक्ट होगा और वो कोई मुसीबत में नहीं पड़ना चाहता, इसलिए वो अपनी जैकेट के साथ उस रोबोट आर्म को भी उसे देने लग जाता है। तभी वो ड्रोन आवाज करने लगता है और उसके पीछे पड़ जाता है। हिकारू अपनी जान बचाने के लिए पूरी जान लगाकर भागता है। हिकारू भागते भागते गिर जाता है तो वो उस आर्म को उठाकर आगे कर देता है और उस ड्रोन को उस आर्म को दिखाने लग जाता है, लेकिन इसके बावजूद वो ड्रोन सीधे उस पर ही मारने को अटैक कर देता है। हिकारू ये देखकर शॉक्ड होता है कि आखिर वो उस आर्म को ले क्यों नहीं रहा और उसके ही पीछे क्यों पड़ा हुआ है। तभी वो आर्म उसे कहने लगता है कि उनके पास रिलैक्स होने का बिल्कुल टाइम नहीं है, अभी और भी ड्रोन्स आ रहे होंगे।
और अगर उसे यहाँ से जिंदा निकलना है तो उसे साथ में काम करना होगा। उसी बीच हिकारू हेडक्वार्टर्स में हम देखते हैं कि वहाँ के प्रेसिडेंट को बताया जा रहा होता है कि उस मिसिंग ट्रिगर आर्म को ढूंढ लिया गया है, लेकिन उसे एक बच्चे ने पकड़ा हुआ है। उनका बॉस उसे पूछता है कि आखिर इस लड़के का हमारी कंपनी के साथ कोई नाता है क्या, लेकिन जब वो लोग उसको चेक करते हैं उन्हें पता चलता है कि वो बस एक रैंडम लड़का है। ये देखकर उनका बॉस उन्हें कहता है कि उसे जल्दी से जल्दी पकड़ा जाए और वो इस बात की परवाह नहीं करता कि उस लड़के को चाहे कुछ भी हो, उसे बस वो आर्म चाहिए। उसके बाद हम देखते हैं कि हिकारू उन ड्रोन से बचने के लिए एक जगह पर छुपा हुआ होता है। उसके बाद हिकारू उस आर्म से पूछने लग जाता है कि आखिर वो चीज़ क्या है और उसकी वजह से सारे लोग उसके लिए पीछे क्यों पड़े हैं, लेकिन उस आर्म को कुछ भी याद नहीं होता है तो उसे कुछ नहीं बता पाता। लेकिन उसे कहता है कि हिकारू बहुत ही एक काइंड पर्सन है जिसने उसे बचाया है और उसे साथ ही ये भी बताता है कि एक आर्म अपने मालिक के बिना हुक्म के हिल भी नहीं सकता, लेकिन जब से वो हिकारू से जुड़ा है वो कुछ भी हिला पा रहा है। लेकिन हिकारू को और कोई मुसीबत में नहीं पड़ना होता है, इसलिए वो अपने जैकेट के साथ उस आर्म को भी वहां कर रख कर जाने लगता है। वो आर्म उसे कहने लगता है कि बाहर सेफ नहीं है, उसे अकेले वहां नहीं जाना चाहिए। लेकिन हिकारू उसे देखता है और कहता है कि सबसे बड़ी मुसीबत तो वही है और वो वहां से जाने लगता है। लेकिन वो जैसे जैसे जा रहा होता है वो नोटिस करता है कि उस आर्म की आवाज़ धीरे धीरे कम होती जा रही होती है। ये नोटिस करके वो जैसे ही पीछे मुड़ता है वो देखता है कि उस आर्म की लाइट धीरे धीरे डीम हो रही होती है, जैसे कि उसकी पावर जा रही हो। और उसे देखने के लिए वो जैसे ही पास जाता है वो आर्म फिर से उससे चिपक जाता है और तभी ही ड्रोन्स भी उनको पकड़ लेते हैं। इस बार वो आर्म उसे कहता है कि वो उसे संभालने दे और उसके बाद वो हिकारू को घसीटते हुए वहां से ले जाने लगता है। उसके बाद हम देखते हैं कि वहाँ का वेपन डेवलपर एक ऊंची जगह पर खड़ा हुआ होता है और उस चीज़ को देखकर कह रहा होता है कि ये तो बहुत ही बेकार है, लेकिन फिर भी उसे उस आर्म को वापस तो लाना ही पड़ेगा। और साथ ही वो ये भी कहता है कि वो जानता है कि वो अकेला ही इस आर्म के पीछे नहीं पड़ा है, वो चोर लड़की भी यहाँ पर पहुँच चुकी होगी। और हम देखते हैं कि सच में वो लड़की वहाँ पर पहुँच चुकी होती है। उसके बाद हम हिकारू को देखते हैं जो कि उन ड्रोन से बचने के लिए दौड़ते दौड़ते बहुत ही ज़्यादा थक चुका होता है, लेकिन अचानक से ही वो लड़की जिसका नाम आकी होता है वो वहाँ पर पहुँच जाती है और उन ड्रोन्स को ठिकाने लगा देती है। वो लड़की हिकारू से कुछ कहने ही वाली होता कि तभी ही वहाँ पर वेपन डेवलपर पहुँच जाता है और उस लड़की को देखकर उसे कहता है कि वो अब भी उस क्यूब को चुराने के लिए उससे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा है और वो इसके लिए उसे सजा जरूर देगा। जब वो दोनों बात कर रहे होते हैं हिकारू एक छोटी सी गली देखता है और उसके अंदर घुस जाता है। इसे देखकर आकी भी उसके पीछे भागने लगती है, लेकिन अपने मैकेनिकल आर्म की वजह से वो वहां पर घुस नहीं पाती है। उसके बाद हम देखते हैं कि हिकारू उस गली से निकलकर भाग रहा होता है।
और साथ ही साथ वो ये भी कह रहा होता है कि उसने यहाँ पर आकर बहुत बड़ी गलती कर दी। ये सुनकर तभी उसका आर्म उसे कहता है कि वो चाहे तो वो उसे यहाँ पर छोड़कर जा सकता है, क्योंकि वो आदमी बस उस आर्म के पीछे पड़े हुए हैं। अगर वो उसे यहाँ पर छोड़ देगा तो हिकारू यहाँ से सेफली वापस जा सकता है। हिकारू कहता है कि अगर वो सही भी हो तो भी अगर वो उसे छोड़ के चला जाएगा तो उसे पता है कि उसकी एनर्जी ड्रेन हो जाएगी, इसके लिए वो उसे छोड़कर नहीं जा सकता। तभी वहाँ पर आकी पहुँच जाती है, जिसने कि वेपन डेवलपर को हरा दिया होता है। वो वहाँ पर पहुंचकर उसे कहती है कि वो उसके साथ कोऑपरेट करे, वरना उसे उस पर अटैक करना पड़ेगा। हिकारू का आर्म उसे कहने लगता है कि अगर वो हिकारू को जाने देगी तो उसके साथ वो जरूर कोऑपरेट करेगी, लेकिन तभी ही हिकारू कहता है कि वो उसका साथ छोड़कर बिल्कुल भी नहीं जाएगा। ये सुनकर आकी तैयार हो जाती है उस पर अटैक करने के लिए। ये देखकर हिकारू का आर्म उसे कहता है कि वो लोग उससे जीत सकते हैं अगर हिकारू उसके आर्म को सब कुछ करने देगा। हिकारू भी उस पर विश्वास कर कर उसकी तरफ दौड़ता है और आकी भी अपने आप को डिफेंड करने के लिए तैयार हो जाती है, लेकिन वो ये देखकर शौक हो जाती है जब हिकारू का आर्म एक बड़ी सी आर्म में ट्रांसफॉर्म होकर उसे एक जोरदार पंच मार देता है और इसी मौके का फायदा उठाकर हिकारू वहां से भाग लेता है। उसके बाद हम देखते हैं कि जब सब कुछ शांत हो चुका होता है, हिकारू और उसका आर्म वहां से जा रही होती हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि आकी एक किसी आदमी से कह रही होती है कि वो उस आर्म को पकड़ने में नाकामयाब रही, लेकिन उसे लगा नहीं था कि वो लड़का उस आर्म की ताकत को यूज़ कर पाएगा, इसलिए वो उसे पकड़ने में नाकामयाब रही, लेकिन वो जल्द ही उसे पकड़ जरूर लेगी। अगले सीन में हम देखते हैं कि हिकारू अपने स्कूल जा रहा होता है और हम ये भी देख पाते हैं कि अब भी वो आर्म उससे ही जुड़ा होता है और उसके जैकेट के पीछे छुप कर बैठा हुआ होता है। और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर एंड होती है।